Hello friends, welcome to my channel Indian Youtuber Reena. आज हम इस तरह से ये देखिए छोटा सा बैग बनाएँगे। ये ऊपर इसके एक जिप लगी हुई है, एक जिप यहाँ साइड में है और एक जिप ये इस साइड में है। है छोटा सा लेकिन इसमें स्पेस बहुत सारा है, इसमें आपका बहुत सारा सामान आ सकता है। ये देखिए आज हम इसे बनाएँगे। ये देखिए एक पीस ले लेंगे, क्विल्टेड पीस लेना है हमने ये सेवन बाय ट्वेल्व इंच का। अब हम इसके साइड में यहाँ टू इंच पर निशान लगाएँगे इस तरह से, और दूसरी तरफ भी हम टू इंच पर निशान लगा लेंगे। इसे लंबा इस तरह से मिला देना है। अब हम ऊपर से वन इंच पर निशान लगा लेंगे। अब यहाँ से भी इसे मिला देंगे। अब हम यहाँ से गोलाई करेंगे, एक तरफ से गोलाई कर लेंगे, इसे फोल्ड करके हम कट कर लेंगे। ये दोनों तरफ से हमारा बराबर कट जाएगा गोलाई में। ये देखिए इस तरह से हमने इसे कट कर लेना है। ये हमारा कट गया। ये देखिए पीस इस तरह से। अब हम इस पर जिप लगाएंगे। सबसे पहले हम बीच वाले पार्ट में जिप लगाएंगे। जिप को हमने उल्टा रखना है और यहाँ से पूरा गोलाई में स्टिच कर लेंगे। तीन तरफ हमने स्टिच करना है, एक तरफ से हम छोड़ देंगे। ये देखिए हमने जिप लगा ली। अब हम जिप को खोल लेंगे, फिर हम इसे कट करेंगे। यहाँ से हमने जिप को कट कर दिया। अब हम इस पर प्रेस स्टिच लगा लेंगे। ये प्रेस स्टिच लग गई हमारी। अब हमारा जो एक और पार्ट हमने कट किया हुआ है इसी के साथ वहाँ भी जिप लगाएंगे। जो हमने जिप को खोला था वही वाली दूसरा पार्ट जिप का ले लेंगे और उसे भी हमने उल्टा रखना है और यहाँ जो गोलाई वाली है हमारी वहाँ हम इसे स्टिच करेंगे। जब हम गोलाई में जिप लगाते हैं तो ये वाला पार्ट हमारा बड़ा हो जाएगा और वो वाला हमारा छोटा रहेगा जिप लगाते टाइम।
इसलिए हमने जिप को खोला था, बाद में कट किया था। अब हम इसे कट करेंगे। ये देखिए इतनी जिप हमारी एक्स्ट्रा लगी है इस पर। अब हम पहले यहाँ प्रेस स्टिच लगा लेंगे। ये हमारी प्रेस स्टिच लग गई। अब हम यहाँ से देख लेंगे। ये देखिए हमारा इतना पार्ट ये एक्स्ट्रा है, इसे हम डबल करके यहाँ से बराबर कट कर लेंगे और इसके बराबर हम ये कर लेंगे। ये हमारा बराबर हो गया। अब हम इसमें दो रनर डाल लेंगे। एक हमने इस तरफ से डालना है, दूसरा दूसरी तरफ से। ये दो रनर डर गए हमारे। अब हम एक और क्विल्टेड पीस लेंगे। इसकी हम लंबाई ले लेंगे 18.5 इंच और चौड़ाई ले लेंगे इसकी 12 इंच। अब हम इस पर टू टू इंच पर निशान लगा लेंगे। ये देखिए टू इंच पर यहाँ से सीधा निशान लगाते जाएंगे और इसे निशान को मिला लेंगे। दूसरी तरफ भी हम टू इंच पर निशान लगा लेंगे और इसे मिला लेंगे। अब हम नीचे से वन इंच पर निशान लगाएंगे, दूसरी तरफ भी, तीसरी भी और चौथी भी, यहाँ चारों तरफ लगाकर ये देखिए अब हम बेल्ट तैयार करेंगे। बेल्ट की चौड़ाई हम ले लेंगे थ्री इंच और इसमें फोम का पीस रखेंगे और इसे देखिए दोनों तरफ से फोल्ड करके यहाँ सिलाई लगाकर बेल्ट तैयार करेंगे। मैंने ये बेल्ट पहले से तैयार की हुई है। ये देखिए इस पर मैंने तीन चार सिलाई लगाई हैं। अब हम बेल्ट की लंबाई देखेंगे। इसकी लंबाई हम ले लेंगे सिक्सटी एट इंच। ये थर्टी फोर है, डबल है मेरा, इसलिए ये हो गया सिक्सटी एट इंच। अब हम पहले बेल्ट को आपस में स्टिच कर लेंगे। ये देखिए हमने यहाँ से स्टिच कर लिया। अब हम इसका सेंटर ले लेंगे यहाँ से। अब हमारे पास दो सेंटर आ गए बेल्ट के, एक हमने जो स्टिच किया है और एक तरफ हमने निशान लगाया है। अब हम इसमें भी सेंटर में निशान लगा लेंगे और सेंटर से सेंटर मिलाकर हम बेल्ट को रखेंगे। जो हमने टू इंच का निशान लगाया है वहाँ हमने बेल्ट को रखना है और पहले हम बीच में से स्टिच करेंगे। अब जो दूसरा सेंटर है हमारी बेल्ट का वो लेंगे, इसे भी हम सेंटर में रखेंगे और जो दूसरा टू इंच का निशान है वहाँ रखना है और वहाँ से भी हम इसे स्टिच कर लेंगे। अब हम बेल्ट को सीधा स्टिच करते जाएंगे।
जो वन इंच पर हमने निशान लगाया था, वहाँ तक हमने बेल्ट को स्टिच करना है। यहाँ से अच्छी तरह से दो तीन बार सिलाई लगा लेंगे। और अब हम वापस सिलाई लगाएँगे दूसरी तरफ़ बेल्ट के। यहाँ भी हम वन इंच तक स्टिच करेंगे अच्छे से। यहाँ से दो तीन बार सिलाई लगाएँगे और फिर वापस दूसरी तरफ़ सिलाई लगाएँगे। ये हमारी एक तरफ़ बेल्ट लग गई है, अब हम दूसरी तरफ़ भी इसी तरह से बेल्ट को स्टिच करेंगे। ये देखिए हमारी बेल्ट लग गई है ये। इस तरह से ये देखिए। अब हमने जो एक पार्ट तैयार किया था उसे हमने यहाँ रखना है और यहाँ से हम स्टिच कर लेंगे। बेल्ट को हमने पीछे की तरफ़ रखना है ताकि वो बीच में स्टिच ना हो। स्टिच करने के बाद अब हम इस पर भी प्रेस स्टिच लगाएँगे। ये प्रेस स्टिच लग गई हमारी। अब हम इसे फिर फोल्ड करेंगे, दूसरी तरफ़ से भी इसे स्टिच कर लेंगे। यहाँ से स्टिच कर लिया हमने, अब हम इस पर भी प्रेस स्टिच लगा लेंगे।
ये देखिए हमारी प्रेस स्टिच लग गई। अब हम दो पीस लेंगे, क्विल्टेड पीस लेंगे हम ये। ये हम लेंगे सेवन बाय सिक्स इंच के। अब हम इसके ऊपर की तरफ़ वन पॉइंट फाइव इंच पर निशान लगाएँगे और इसे यहाँ से कट कर देंगे। अब हम इसी के साइज़ की जिप ले लेंगे और जिप को हमने इस पर उल्टा रखना है और यहाँ से स्टिच करना है। अब हम इस पर प्रेस स्टिच लगाएँगे। अब हमने जो दूसरा पीस कट किया था उसे भी जिप के दूसरी तरफ़ से स्टिच करना है और इस पर भी हम प्रेस स्टिच लगा लेंगे। अब हम इसमें रनर डालेंगे। अब हम इसी के साइज़ का एक अस्तर का पीस लेंगे। इस पर रखकर चारों तरफ़ से इसे स्टिच करेंगे। अब हम एक्स्ट्रा अस्तर को कट कर लेंगे। ये हमारी ये देखिए पॉकेट बन गई। इसी तरह से हम दूसरा पीस भी तैयार कर लेंगे। ये दोनों पीस पर हमने जिप लगा ली। अब हमने जो ये पीस तैयार किया हुआ है वो लेंगे और जो हमने ये स्टिच किया था जिप वाला पार्ट, दो इसके ये जहाँ से सिलाई है वहाँ से दोनों को मिलाते हुए हम सेंटर में निशान लगा लेंगे। ऊपर भी निशान लगाएँगे, नीचे भी निशान लगाएँगे। दूसरी तरफ़ भी इसी तरह से हम दोनों सिलाई को मिलाकर ऊपर और नीचे सेंटर में निशान लगा लेंगे। अब हमने जो ये पीस तैयार किया है इसे भी हम फोल्ड करके बीच में से और दोनों तरफ़ निशान लगा लेंगे। अब हम बैक को उल्टा कर लेंगे और जो जिप वाला पार्ट है पॉकेट का भी और जो हमारे बैक का भी जिप वाला पार्ट है और दोनों सेंटर को हम मिला कर रखेंगे और यहाँ से स्टिच करेंगे।
यहाँ से पहले सीधा स्टिच करेंगे, फिर हम इसे घुमा लेंगे। दोनों पार्ट को आपस में इकट्ठे घुमाना है और स्टिच करना है। दो साइड स्टिच हो गई इसकी, अब तीसरी तरफ़ से भी हम इसी तरह से घुमाकर स्टिच कर लेंगे और फिर चौथी तरफ़ से भी हम इसी तरह से घुमाते जाएँगे और चारों तरफ़ से इसे स्टिच कर लेंगे। ये हमारा दूसरा भी सेंटर से सेंटर मिलना चाहिए, तभी आपका बैग बिल्कुल सही बनेगा। ये देखिए, अब हम चौथी तरफ़ से स्टिच कर रहे हैं इसे। ये हमने चारों तरफ़ से इसे स्टिच कर लिया, ये देखिए। अब हम दूसरी तरफ़ भी इसी तरह से स्टिच करेंगे। ये साइड भी हमने स्टिच कर ली और ये दूसरी भी। अब हम बैक को सीधा करेंगे। ये देखिए, ये हमारा बैग बनकर बिल्कुल तैयार है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलना।